Hi guys, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग quartile deviation के टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और आज हम उसमें कवर करेंगे continuous series. इससे पहले हमने इंडिविजुअल और डिस्क्रीट सीरीज सीखी थी, लेकिन आज की इस वीडियो में continuous series सीखेंगे। तो गाइस जैसा मैंने उन वीडियो में बोला था कि quartile deviation is just like mean होता है, मीडियन होता है, उसी तरीके से जैसे हम मीडियन को सॉल्व करते हैं उसी तरीके से हमें quartile deviation को सॉल्व करना होता है। तो सबसे पहले आपको कैसे पता चलेगा कि continuous series है? तो continuous series गाइस जिसमें हमें x की फिगर यानी कि जो आपका डेटा होता है वो 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30 continuous form में होता है। 0 to 5 हो सकता है, 5 to 10 हो सकता है और उसके साथ साथ एक फ्रीक्वेंसी आपको गिवन होती है, ठीक है। तो आपको इससे पता चल जाएगा कि ये आपकी कौन सी सीरीज है, continuous series है। अब आगे बढ़ते हैं गाइस। देखो सबसे पहली चीज जो मीडियन में हम सॉल्व करते हैं वो होता है उसे अरेंज करना, ठीक है। तो यहाँ पर हमने अपनी ऑलरेडी सीरीज को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर रखा है। तो अगर आपका सीरीज अरेंज नहीं है तो आंसर गलत आएगा। तो सबसे पहले आपको अरेंजमेंट करना है, असेंडिंग ऑर्डर में कर दिया, ठीक है। सेकेंड चीज जो होती है गाइस, सीएफ निकालना। सीएफ किसे बोलते हैं? क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी को, ठीक है। तो सीएफ निकालना तो बहुत आसान है, लाइक 4 जो भी आपके फर्स्ट फ्रीक्वेंसी होती है आप उसे लिख देते हो, 4 plus 8 12, then 22, then 36, 46, 55 and 60। It means आपके एफ का टोटल भी कितना है, 60 है, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले एक चीज़, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, और अगर वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ठीक है। और आप अपने डाउट मेरे से इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabitamassey पूछ सकते हो, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। अब आगे बढ़ते हैं। देखो सबसे पहले आपने क्या किया, अपनी सीरीज को अरेंज किया, तो अरेंज करना बहुत ज़रूरी है। सेकेंड चीज़ गाइस क्या करनी थी, हमें सी एफ फाइंड आउट करना था। अब थर्ड चीज़ है आपको क्या निकालने को वो बोलेंगे। अगर वो कहते हैं फाइंड आउट quartile deviation, तो quartile deviation के लिए Q three minus Q one upon में टू होता है। तो सबसे पहले हमें क्यू वन और क्यू थ्री निकालना है। तो क्यू वन का फॉर्मूला क्या होता है, जब भी continuous series होती है तो एन बाय फोर्थ आइटम होता है, ठीक है। तो जैसे कि हमने इंडिविजुअल और डिस्क्रीट सीरीज में n plus one divided by four पढ़ा था, तो वहाँ यहाँ पर प्लस वन यूज नहीं करते, एन बाय फोर डिवाइडेड मतलब एन को फोर से डिवाइड करना है। तो अगर हम एन को फोर से डिवाइड करें तो एन इज जो भी आपका फ्रीक्वेंसी का टोटल है, तो 60 डिवाइडेड बाय 4 Is equals to fiftieth item. Fiftieth हमें फिफ्टींथ आइटम वन फाइव, ये हमें किसमें ढूंढना है? तो गाइज अक्सर इसमें गलती होती है जो आपको नहीं करनी। फिफ्टी, फिफ्टीन जो बोला है आपको वो सी एफ में देखना है। अगर सी एफ में एग्जैक्ट नंबर नहीं है तो उससे बड़ा नंबर। तो अगर हम सी एफ में देखें फिफ्टीन आएगा ट्वेंटी टू में, तो हमारी सीरीज हो गई ये वाली, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें फॉर्मूला लगाना है क्यू वन का, जो कि होता है L one plus N by four minus C F upon में एफ इंटू आई, ठीक है। अब यहाँ पर एल क्या है, लोएस्ट टर्म आपने ले ली ट्वेंटी, एन बाय फोर आपका कितना आया था फिफ्टीन। अब आपको इसमें से माइनस करना है सी एफ, तो आप एग्जैक्ट ये वाला सी एफ तो माइनस नहीं कर सकते क्योंकि ये तो आपने सीरीज चूज करी है, तो आप जो सी एफ माइनस करोगे उससे छोटा वाला, तो दैट इज ट्वेल्व। और आपका फ्रीक्वेंसी कौन सा आएगा, जो सीरीज आपने चूज करी है वो फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी है टेन। आई बोले तो जो आपकी सीरीज में डिफरेंस है, यानी कि continuous series में जीरो टू टेन का डिफरेंस है, ट्वेंटी टू थर्टी तो टेन का डिफरेंस है, तो यहाँ टेन। अब अगर हम इसे सॉल्व करें, देखो टेन से टेन गया, ट्वेंटी प्लस थ्री, ट्वेंटी थ्री आ गया, तो क्यू वन हमारा निकल गया ट्वेंटी थ्री, ठीक है। ये आपको फॉर्मूला गाइस याद करना पड़ेगा जो कि बहुत आसान है। आप मीडियन अगर आपने सीखा है उसमें सिर्फ टू होता था, यहाँ पे इसमें फोर है, तो आप आसानी से सीख सकते हो। तो हमारा आंसर क्यू वन कितना आ गया, क्यू वन आ गया हमारा ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अब हमें क्यू थ्री निकालना है, तो क्यू थ्री के लिए हम क्या करते हैं, बस थ्री आगे लगा देते हैं, ठीक है। तो थ्री एन बाय फोर हो जाता है, तो इसका मतलब हुआ आपके यहाँ पर थ्री लग गया, तो थ्री मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन, तो ये आ गया फोर्टी फाइव। अब फोर्टी फाइव आपको किसमें देखना है, सी एफ में। आपने देखा फोर्टी फाइव तो नहीं है बट फोर्टी सिक्स है, ये सीरीज अब आप चूज कर लोगे, ठीक है। अब इसकी लोएस्ट टर्म, लोएस्ट टर्म यहाँ पर चेंज हो जाएँगी। अब हमारी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग लोएस्ट टर्म हमारी अब है फोर्टी, एन बाय फोर हमारा कितना आ रहा था गाइस फोर्टी फाइव, इसमें से हमें सी एफ माइनस करना है, तो कौन सा सी एफ, पहले वाला, तो that is thirty six, frequency ten into I, मैंने आपको बता दिया डिफरेंस फोर्टी टू फिफ्टी के बीच में डिफरेंस कितना है टेन का। कट करेंगे फोर्टी प्लस फोर्टी फाइव में से थर्टी सिक्स गए तो कितना आएगा आ, नाइन, तो यह आंसर आ जाएगा आपका फोर्टी नाइन, ठीक है, आसान था। तो इट मीन्स हमारा ये फोर्टी नाइन आ गया। अब हमें इन्होंने क्या बोला है कि quartile deviation निकालो, निकाल सकते हैं forty nine minus twenty three divided by two, तो फोर्टी नाइन में से अगर ट्वेंटी थ्री गए तो कितने बचे twenty six, twenty six divided by two आ गया आपका थर्टीन। और यहाँ पर तो सिर्फ माइनस करना था, forty nine minus twenty three is equals to, हाँ सही तो लिख रही थी, ट्वेंटी सिक्स।
अगर ये बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ quartile deviation तो देखो फॉर्मूला पता होना चाहिए आपको, Q three minus Q one divided by Q three plus Q one. तो इसका फॉर्मूला होगा forty nine minus twenty three, forty nine plus twenty three, तो twenty six divided by seventy two. अब इसको अगर हम कट करें थर्टीन डिवाइडेड बाय थर्टी सिक्स, तो जीरो पॉइंट समथिंग आएगा आपका आंसर। ठीक है, यहाँ तक ठीक है, तो जीरो पॉइंट समथिंग गाइस आपका आंसर आ जाएगा। अब मुझे ये बताओ कि बहुत आसान सा था, कोई ऐसी चीज़ जो आपको ना समझ आई हो? तो ये है गाइस आपका quartile deviation जो कि continuous series में हमने सॉल्व किया। सिंपल से फॉर्मूलेज हैं जो आपको पता होने चाहिए, जो कि तीनों सीरीज में सेम लगते हैं, बस कंटिन्यूअस में आके वो एन बाय फोर हो जाते हैं। सो गाइस आई होप ये आपके वीडियो यूजफुल रहेगी और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.